की राख दी जोगिया झूठ आखें कौन रुठड़े यार मनावदा। ए ऐसा कोई ना मिलिया वे मैं ढूंढ थकी। ओ जेड़ा गया नू मोड़ लिया
हमने प्रोग्राम में दावत दी है। मारूफ गुलकार हैं और मेरे अपने बड़े फेवरेट हैं ज़ीशान आरिफ साहब। Zeeshan, welcome to Suno Pakistan, कैसे हैं आप?
जी thank you so much, आपने इनवाइट किया, शुक्रिया।
ज़ीशान, आपसे ये जानना चाहेंगे कि वारिस शाह के उर्स की तकरीबात तो जारी हैं, आप पंजाबी ज़ुबान और अदब से बड़ा आपका गहरा लगाव है, वाबस्तगी है। वारिस शाह की शख्सियत को आप अपनी नज़र में किस तरह से देखते हैं, किस तरह बयान करेंगे?
सूफ़ी जो शायर हैं या सूफ़ी पोइट हैं, हम हमारे यहाँ सूफिया को सिर्फ यही हम देखते हैं कि आ, वो लोग अकीदतमंद उनके पास आते हैं, एक जम्मे गफ़ीर होता है जो इक्तिसाब फ़ैज़ के लिए लोग आते हैं। लेकिन अगर हम उनका काम देखें ना तो ये एक डाइवर्सिटी है इसके अंदर बहुत ज़्यादा।
बेशक,
ठीक है, मतलब लोग यही समझते हैं कि वो एक दरबार है किसी बुज़ुर्ग का और वहाँ पे जाते हैं और रूहानियत समेटते हैं और आ जाते हैं। लेकिन ये काम जैसे आपने शेक्सपियर कहा, वो मेरे ख़्याल से शेक्सपियर बहुत छोटा वर्ड है। ये जितनी डाइवर्सिटी है उनके लिए और उनकी शख्सियत के लिए, उनके काम के लिए, तो मेरे ख़्याल से जो सूफ़ी हैं वो अमन का दर्स देते हैं और अमन का एक जिसे आप कहते हैं पैगाम उनकी शायरी के अंदर है। और जितने भी सूफिया हैं जिन्होंने ख़ास करके एक तो लोगों को उन्होंने मुत्तहिद किया, अमन का दर्स दिया, और उसके साथ साथ एक और जो उन्होंने काम किया बड़ा अच्छा, वो क्या किया कि उन्होंने लोगों को जोड़ा आपस में,
तोड़ने का काम नहीं, हाँ जोड़ने का काम किया।
आप जितनी भी अच्छा, फिर यह है कि आग, अगर आप सूफिया की शायरी को देखते हैं तो वो एक दूसरे को इंडोर्स करते हैं। यानी जैसे मियाँ मोहम्मद बख्श आरफ़ खड़ी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी सैफुल मलूक बड़ी मशहूर है, अव्वल हम्द सना इलाही।
हाँ जी।
अब उनका एक शेर है कि वारिस शाह सुखंदा वारिस, ਨਿੰਦੇ ਕੌਣ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ, ਹਰਫ ਉਹਦੇ ਤੇ ਉਂਗਲ ਧਰਨੀ ਨਾ ਹੀ ਖਬਰ ਅਸਾਨੂੰ।
हाँ, वाह वाह वाह, ज़बरदस्त।
यानी कि यानी एक दूसरे को जोड़ने का काम किया, फिर वो इंसानियत का काम किया।
बहुत खूब, बहुत खूब।
और असल आप अगर तसव्वुफ़ को देखें और ये सूफिया की दरगाहों को देखें तो यहाँ पे हर एक को, भूखे को खाना मिलता था, ठीक है, और रहने वाले को ठिकाना मिलता था,
हम्म, मुसाफिर को ठिकाना
बिल्कुल, बिल्कुल।
हाँ जी, यानी कि वो आप अगर पूरा इसकी डाइवर्सिटी देखें ना तो
मिलता था, वाह।
हम्म।
हम्म,
इसमें हर चीज़ आ जाती है।
अच्छा ज़ीशान, आप डाइवर्सिटी की बात करें इस कलाम के हवाले से, साथ ही साथ आपने इंसानियत की बात की कि इंसानियत का दर्स मिलता है और बहुत सारे लेसन है इसके अंदर, तो नौजवान नस्ल के लिए आजकल की क्या आपको लगता है कि इसमें लेसन दिया जाता है?
बेशक
देखें, सूफिया का, औलिया का जो मैसेज है वो यही है कि पहला मैसेज तो ये है कि उन्होंने खुदा से मिलाने का काम किया, यानी कि हम कहीं ना कहीं स्पिरिचुअली किसी भी अगर हम स्कूल ऑफ थॉट से
बेशक।
ज़रिया बने,
बिलोंग करते हैं
हम्म
ज़रिया बने।
तो हम कनेक्टेड तो हैं ना एक खुदा की ज़ात से और उसके जो आप कह सकते हैं कि पैरामीटर्स हैं, तो कहीं ना कहीं हम जाके उधर ही अटैच होते हैं।
हम्म, बेशक।
तो वो ये जो शायरी है, अगर आप इसको देखें, अगर इसको सुनें, इसको पढ़ें या औलिया के मैसेज को पढ़ें, तो मैसेज यही है कि ये अल्लाह से मिलाने का एक राब्ता है। और जो हम आजकल के इस जनरेशन के लोग हैं, आप कह सकते हैं कि तेज़ी का शिकार हैं, सोशल मीडिया पे लगे हुए हैं, लेकिन जब भी हम इस तरह की कोई चीज़ सुनते हैं ना तो हमें महसूस होता है कि कहीं ना कहीं हम कनेक्ट हो गए हैं।
हम्म
तो ये एक कनेक्शन है और ये मैसेज है नई जनरेशन के लिए कि वो इस कलाम को सुन के, महसूस करके और पढ़ के उन तालीमात पे अमल करके।
बिल्कुल।
तो फिर ये काम आप करें ज़ीशान, हमारी जो ऑडियंस है, जो यंग जनरेशन है, ख़ास तौर पे आप कोई कलाम अगर सुना दें तो ज़बरदस्त हो जाए।
बिल्कुल जैसे आपने अभी कहा कि यंग जनरेशन को क्या मैसेज है, तो मेरा इस कलाम से जुड़ना ही एक मैसेज है कि हम इस तरफ
हम्म क्या बात है, तो फिर सुनाइए।
शानदार, शानदार।
आके अपना जो है हिस्सा बकदरे जुस्सा अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ प्ले कर सकते हैं। चंद अशार हीर वारिस शाह के।
आ की राख दी जोगिया झूठ आखें कौन रुठड़े यार मनावदा। ए।
ऐसा कोई ना मिलिया वे मैं ढूंढ थकी। ओ जेड़ा गया नू मोड़ लिया ਸਾਡੇ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਕੋਈ, ਜਿਹੜਾ ਜੂ ਦਾ ਰੋਗ ਗਵਾਵਦਾ ਈ, ਭਲਾ ਦਸ ਖਾਂ ਚਿਰੀ ਵਛੁਨਿਆਂ ਨੂੰ। ਹੋ ਕਦੋਂ ਰੱਬ ਸੱਚਾ ਕਰੀ ਲਿਆਵਦਾ ਈ। ਮੇਰਾ ਜੂਜਾ ਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆਣ ਮੇਲੇ, ਸਿਰ ਸਦਕਾ ਉਸ ਦੇ ਨਾਂ ਦਾ ਈ। ਭਲਾ ਮੋਏ ਤੇ ਵਿਛੜੇ ਕੌਣ ਮੇਲੇ। ਓ ਐਵੇਂ ਜੂੜਾ ਲੋਕ ਵਲਾਵਦਾ ਈ। ਇੱਕ ਬਾਜ਼ ਤੋਂ ਕਾਗ ਨੇ ਕੂੰਜ ਖੋਈ, ਵੇਖਾਂ ਚੁੱਪ ਹੈ ਕਿ ਕੁਰਲਾਵਦਾ ਈ। ਦੁੱਖਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁੱਖ ਦੀਆਂ ਨੇ। ਓ ਕਿਸੇ ਜੋੜ ਜਹਾਨ ਸੁਨਾਵਦਾ ਈ। ਇੱਕ ਜੱਟ ਦੇ ਖੇਤ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ, ਵੇਖਾਂ ਆਣ ਕੇ ਕਦੋਂ ਬੁਝਾਵਦਾ ਈ। ਵਾਰਸ।